आज आपको दिखाते हैं mutton steam shanks with vegetables without marination हम कितना इजीली बना सकते हैं। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, मजा आ जाएगा। तो गाइस अपना स्टेप नंबर वन ये है कि हम एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें पानी थोड़ा ऐड करेंगे, तकरीबन भी डेढ़ गिलास हम पानी ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम पानी में ऐड करेंगे थोड़ा नमक और बाकी भी मसाले आपको बता देते हैं। एक टीस्पून वाइट पेपर, एक teaspoon black pepper, half teaspoon इसमें हम मस्टर्ड पाउडर ऐड कर दें और एक टीस्पून है ये भुना हुआ ज़ीरा। और ये देखें बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा एक प्याज का लेंगे और तकरीबन भी दो टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और ये तकरीबन भी चार चम्मच जो है वो टेबल स्पून के दही के इसमें ऐड कर देंगे। अब ये देखिए ये जितने भी मसाले हैं उन सारों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। पहले सारे मसाले मिक्स करने के बाद इसमें हम एक टीस्पून जो है वो सिरके का ऐड कर देंगे। और ये देखिए मटन के लिए हमने ये जितने भी पीसेस चूज़ किए हैं ये मटन मछली है, Mutton shanks भी इन्हें बोलते हैं। ये भाई मटन की सबसे फाइनेस्ट और लजीज किस्म का ये गोश्त होता है। और ये देखिए ये स्टीमर के ऊपर ही हमने ये मटन के पीसेस रखे हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं भी है तो आप वैसे भी सीधा गोश्त ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए इसे हम इसी तरह प्रेशर कुकर के अंदर प्लेस कर देंगे और इसका मुंह ऐसे ऊपर ही रखेंगे। अब इसे हम प्रेशर कुकर में बंद कर देंगे। इसे पहले हम पाँच से छः मिनट के लिए तेज़ आंच पे पका लेंगे और उसके बाद धीमी आंच पे इसे आहिस्ता आहिस्ता पकाते रहेंगे। तो गाइस ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह से इसे हमने 40 से 45 मिनट पकाया और अब इसकी लुक देखें माशाअल्लाह, ये देखें भाई ज़बरदस्त। तो गाइस देखिए जैसा कि हमने इसे बिल्कुल भी कोई मैरिनेशन के लिए नहीं रखा था, बस इसी तरह सिंपल मसाले ऐड करके और इसे हमने पका लिया था। और ये देखें भाई माशाल्लाह से कितना टेंडर है, बस ऐसे पकड़ा ही है और ये टूट गया, इसकी लुक देखें। तो गाइस ये देख सकते हैं प्रेशर कुकर में अभी भी थोड़ा मसाला है, इसके अंदर हम थोड़ा ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे। और ये थोड़ी वेजेस हमने काट के रखी हैं जिसमें प्याज, थोड़ी बंद गोभी, शिमला मिर्च और गाजर, ये सारा इसमें ऐड कर देंगे। वेजेस डालने के बाद अब हम इसमें थोड़ी सी सोया सॉस ऐड करेंगे और एक बार फिर से हम जितना भी मटन बनाया हुआ है इसमें ऐड कर देंगे। तो भाई मटन ऐड करने के बाद हम ज़रा सा इसे मिक्स कर लेंगे और इसे अब हम दो से तीन मिनट के लिए प्रेशर कुकर में फिर से दम लगा देंगे। तो भाई जल्दी से अपनी प्लेटें ले आओ क्योंकि अपना mutton steam with veggies ready है। और ये देखें माशाअल्लाह भाई खूबसूरत, और ये भाई सबके लिए like everyone can eat it easily. और ये रहा जी अपना स्टीम मटन विद वेजेस, भाई बहुत ही टेंडर है माशाअल्लाह। ये देखें भाई गोल गोल बोटी, उफ खूबसूरत। बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। हम्म, हम्म, हम्म। मटन जो है वो फुली टेंडर है। आपने मसाले में वेजेस और ये मटन डाल के दोबारा लाजमी पकाना है, उससे फ्लेवर बहुत ही कमाल का आएगा। भाई ये खाने के लिए कोई रोटी की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही मटन को रगड़ा लगाओ विद वेजेस और ये खाने के बाद आप लाजमी कहोगे स्वाद आ गया बादशाह।